हर हर महादेव। प्रिय धनुराशि के साथियों, 7 अक्टूबर 2024 का दिन आप लोगों के लिए किस प्रकार के योग संयोग लाया है, कैसे आज आपके धन और सुख में होगी बढ़ोतरी, चलिए जानते हैं आपके दैनिक राशिफल के बारे में। उससे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुरुआत करेंगे रोज की तरह पंचांग से साथियों। तो 7 अक्टूबर का दिन सोमवार का दिन है, महादेव को समर्पित दिन। चंद्रमा का संचार जो है वो वृश्चिक राशि में रहेगा। इस दिन अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि और इस दिन नवरात्रि के पांचवें दिन माँ दुर्गा के पंचम स्वरूप माँ स्कंद माता की उपासना की जाती है। नवरात्रि के पांचवें दिन आयुष्मान योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, अनुराधा नक्षत्र का शुभ संयोग बनना है। इस दिन आपका भाग्य है अस्सी प्रतिशत साथ देगा और आपका लकी कलर दोस्तों व्हाइट रहने वाला है। इस दिन महादेव की कृपा से आपको कोई अच्छी उपलब्धि मिल सकती है, कोई सुखद समाचार सुनने को मिल सकता है। इन शुभ योगों का फायदा आपको किसी अच्छे पुराने निवेश से अच्छा रिटर्न दिला सकता है। नौकरी करने वालों को अच्छा ऑफर मिलने की संभावनाएं बनी हुई है, या तो उनका पद प्रतिष्ठा बढ़ सकती है या कोई अच्छी कंपनी से अच्छा ऑफर नौकरी का मिल सकता है। कुंडली में चंद्रदेव की स्थिति मजबूत रहेगी, जिससे मां दुर्गा के साथ भगवान शिव की कृपा भी आज आपको प्राप्त होगी, जिससे इस दिन आपके धन धान्य में तो वृद्धि होगी ही। इस दिन आपको महादेव की कृपा से कारोबारियों को मोटा मुनाफा होगा। भागदौड़ से भरी ये दिनचर्या रहने वाली है। स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत रहने की आवश्यकता, अत्यधिक थकान का भार आप महसूस करेंगे इस दिन। और इस दिन धनु राशि के जातकों के लिए दिन एक रोशनी की किरण लेकर आया है। ऊर्जा और उत्साह से भरे हुए नजर आएंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा। महत्वपूर्ण निर्णय आसानी से ले पाएंगे। लव लाइफ वालों ने अगर पार्टनर के बारे में घर वालों को नहीं बताया तो सभी को एक साथ बैठाकर अपनी लव लाइफ के बारे में सभी सदस्यों को बता सकते हैं, जिससे आपके रिश्ते को मान्यता भी मिल सकती है। प्रोफेशनल लाइफ की बात करें तो बड़े बड़े से बड़े लक्ष्यों की आसानी से प्राप्ति हो जाएगी। अपने कार्यों से भी सभी को प्रभावित आज आप कर पाएंगे। अगर आप कानूनी मामलों में फंसे हुए हैं तो आपको राहत मिलती नजर आ रही है, जिससे आप काफ़ी प्रसन्न नजर आएंगे। भाई बहनों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा, उनके साथ कहीं बाहर घूमने जाने की प्लानिंग बन सकती है। वैवाहिक जीवन सुखद नजर आ रहा है। स्टूडेंट्स के लिए दिन प्रभावशाली बना रहेगा। इस दिन अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के रिजल्ट की जो है इंतजार में है तो आपके पक्ष में रिजल्ट आएगा। भागदौड़ से भरी दिनचर्या रहने वाली है। स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत रहने की अत्यधिक आवश्यकता है। अत्यधिक धन खर्च पर आपको रोक लगानी चाहिए। इसके साथ ही इस दिन को मंगलकारी कैसे बना सकते हैं, इस दिन माँ दुर्गा से प्रार्थना करें कि आपके जीवन में मंगल हो, बाधाएं दूर हों और शिव चालीसा का पाठ करके भोलेनाथ को, माँ दुर्गा को लाल फूल अर्पण करके इलायची का और मिश्री का भोग लगाएं।